नमस्कार दोस्तो मैं इंशुल्द मैं आप सभी का अपने चैनल Tech & Target पर स्वागत करता हूं दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप सभी को एक बहुत अच्छी जॉब आपॉटिशुटी का अपडेट देने वाला हूं तो दोस्तो इस वीडियो में आपको हर एक चीज बताने वाला हूं कि क्या आपका job description रहने वाला है salary कितनी होने वाली है recruitment process भी दोस्तों पूरा का पूरा पताने वाला हूं क्योंकि इसमें आपका resume shortlist नहीं होने वाला आपका written assessment होगा पहला रहूं तो अभी भी हमने दोस्तों बहुत चारी job opportunities अपने चैनल पर डाल रही है साथ ही साथ दोस्तों हमारे telegram channel है दोनों हमारे telegram channel भी जोईन कर लीजे क्योंकि दोस्तों बहुत चारी opportunities ऐसी है जो LinkedIn पर आती है और वो मैं directly अपने telegram channel पर share कर देता हूं तो दोस्तों यह job opportunity LinkedIn पर post की गई है और यह official company की site से post की गई है इन लोगों ने लिख रहा है we are hiring freshers as software engineers Thinkative is looking for creative, passionate, tinder freshers, engineers who are willing to explore the world of coding with Thinkative eligibility criteria मैं बात करता हूं तो BE, BTEC, ME, MTEC in computer science and IT technology और MCA pass out होने वाले हैं 2018, 19, 20 and 2021 batch तो दोस्तों इस चार batches का recruitment करने वाले है means अच्छे level पर hiring होने वाली है तो इसके लिए जरूर apply करना है मैं आपको हर एक चीज़ बताऊंगा जैसा कि आप देख सकते हो यहां इनका एक पोस्चर भी है जोड़ा सा location दोस्तों पूरे रहने वाली है तो बाकी मैं अगर apply करकर बताता हूं तो दोस्तों हम Thinkative की official website पर आजेंगे जहां इन लोगों ने अपनी job description eligibility criteria मेंशन कर रहा है यह सब चीज़ दोस्तों मैंने आपको बता दिये skills required भी बात करते हैं तो दोस्तों interpersonal skills अच्छी होनी चाहिए verbal communication skills आपकी अच्छी होनी चाहिए problem solving approach अगर दोस्तों आपकी aptitude skills अच्छी है तो कहीं न कहीं आपको benefit मिलेगा software development programming data structures and front-hand knowledge तो दोस्तों मैं जमस्ता हूं data structures की आप सभी को basic knowledge होगी और अगर मैं front-hand knowledge की बात करता हूं specific learner candidate should have good knowledge of logical and designing concepts fundamental of C, C++ in OOPS concept इसम बस तो दोस्तों एक request और है अगर आपको C, C++ के अलावा Java या Python भी आती है तो भी आर इसके लिए apply कर देना क्योंकि मैं हमेशा बताता हूं हर एक language का logic हमेशा से हम होता है difference जो आता है वो syntax में आता है तो इसके लिए apply जरूर करना है knowledge of cml javascript and css is required printed css framework like foundation of bootstrap और मैं समझता हूं bootstrap की हर किसी को knowledge होगी है नहीं भी है आप एक दिन में bootstrap सीख सकते हो जितना मैं कह सकता हूं तीन घंडे लगेंगे last to last और कुछ आपको Google पर बहुत सारी sources मिल रहेंगी तो यह पावर्चुटी मिलने है बाकी आपको दोस्तो इस प्रेंग अंगुलर framework की knowledge है तो भी आपको एडवांटेज मिलेगा इंटर्वी प्रोसेस बता देता हूं दोस्तों पहले आपका होने वाला है online assessment उसके बाद है दोस्तो L1 technical interim फिर आता है दोस्तो L2 technical interview means low technical round होने वाल है पोर्ट है दोस्तो managerial and logical round तो दोस्तो इसमें आपको situation based on managerial questions पूछे जाएंगे प्रास में आएगा दोस्तो HR हो जिसमें बहुत ही easy होता है कंपनी का HR हो तो इसके लिए जरूर apply करिए बागी दोस्तों हम आप सभी को apply करकर बता देता हूं दोस्तों जैसी हम apply ना ओपर click करते हैं यह वाले page पर आ जाएंगे तो दोस्तो यहां इन लोगों ने कुछ चीजे mention कर रहे हैं जैसे कि इसमें आपको 2 साल का bond मिलने वाला है और 3 लाखा package है और बाकी दोस्तों आपकोई COVID-19 pandemic की वेशे सब कुछ work from home होने वाला है इन लोगों ने सब कुछ लिख रहा है और joining दोस्तों immediately मिलने वाली है तो बह कर देना है फिर आप दोस्तों यह वाले पेच पर आ जाओगे यहां आपको दोस्तों अपनी सारी information फिल करनी है जैसा कि मैं फिल अब धीरे-धीरे करता जा रहा हूं दोस्तों तो मेरे साथ दोस्तों अपना form फिल कर सकते हैं आप सभी भी क्योंकि opportunities नहीं में सखरनी है यह क्वालिफिकेशन बी टेक कंप्यूटर साइंस ग्रैजुएशन दोस्तों 2021 ग्रैजुविशन एग्रीगेट 7.36 पोस एग्रीगेट अधिसे डिप्लोमा पाउस आउट तो दोस्तों यह सब चीजे मैंने तो मतब डिप्लोमा नहीं कर रहा था एचसी चाहाई स्कूल को अग सब्सक्राइब आता है दोस्तों पाकि स्काइप नेम आपको अपना लेटेस फोटो देना है और कवर लेटर फिर नेक्स पर प्लिक कर देना है दोस्तों एक दो तीन चार पाट छह साथ आट नौ दस तो दोस्तों यहां मैं अपना नंबर से कर देखो मैंने नंबर अब ही डाल दिया है यह निया मुझे कॉल करने पैठ गए हो आप लोग कुछ नहीं होगा उस नंबर से कॉल करने पर फिर जैसी हम नेक्स पर क्लिक करते हैं वाट आरे और यह सेल्टेशन स्ट्री अब अब आप 3 LPS अगर आपके पास अब इसमें कोई सीरियस प्रॉब्लम है तो नो भी कर दीजेगा दो एफ प्लांड दो फॉर्थर एड्यूकेशन यह बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है बट इसमें यह कर दीजेगा की सार्थ मुझे अभी तो इसमें नो कर दीजेगा बट ऐसा क्वेशन जब भी इंटर्व्यू में पूछ जाए तो आप बोल सकते हो कि मुझे अभी तीन साल का कोई एक्स्पीरियंस नहीं है उसके बाद मैं MTA के लिए जाऊँगा तो आप इसमें नो भर सकते हो उसके बाद दोस्टों हम नेक्स पर आते हैं बागी वाइड इडिड यू एप्लाय फॉ साथी साथ 202 साल का पॉर्ण है तो अगर आप इसके लिए रेडियो हो तो आप इसके लिए अप्लाय कर सकते हो साथी साथ इस वीडियो को उन सभी के साथ शेयर करिए जिनको अभी तक जॉब नहीं मिल रहा है क्योंकि बहुत अच्छी अपॉर्चिनिटी है क्योंकि एक इतना हो सके इस वीडियो को अपने फ्रेंग जुनिया पाई बैनों के साथ शेयर भी सब रुपी से का तो दोस्तों आज के लिए इतने बेर जल्दी बनताओ पी नहीं वीडियो में अपने लेट एक अप्रिट के साथ जब तक के लिए दोस्तों ठड़ने बाद